अध्याय दस श्री भगवान का आश्वर्य प्रकार से देवताओं और महर्षियों का भी कारण स्वरूप हूँ जो मुझे अजन्मा, अनादी, समस्त लोकों के स्वामी के रूप में जानता है मनुश्यों में केवल वही मोहरहित और समस्त पापों से मुप्त होता है बुद्धी, ज्यान, संशय तता मोह से मुप्ती, शमाभाव, सत्यता, इंद्रिय निग्रह, मन निग्रह, सुख तता दुख, जन्म, मृत्यु, भय, अभय, अहिंसा, समता, तुष्टी, तप, दान, यश तता अपयश जीवों के ये विविद गुण, मेरे ही द्वारा उत्पन्न है, सत्रिशिगन तथा उनसे भी पूर, चार अन्य महर्शी, एवं सारे मनु, सब मेरे मन से उत्पन्न है, और विभिन लोकों में निवास करने वाले सारे जीव, उनसे अवतरित होते हैं जो मेरे इस एश्वर्य तथा योग से पूर्णते आश्वस्त है, वह मेरी अनन्य भक्ति में तपपर होता है, इसमें तनिक पिसंदेह नहीं है मैं समस्त आध्यात्निक तथा भोतिक जगतों का कारण हूँ, प्रत्येक वस्तो मुझही सिव भूत है, जो गुद्धिमान यह भली भाती जानते हैं, वे मेरी प्रेमा भक्ति में लगते हैं, तथा हिदय से पूरी तरह मेरी पूजा में तथपर होते हैं मेरे शुद्ध भक्तों के विचार मुझ में वास करते हैं, उनके जीवन मेरी सेवा में अर्पित रहते हैं, और वे एक दूसरे को ज्ञान प्रदान करते तथा मेरे विशय में बाते करते हुए परम संतोष तथा आनन्द का अनुभव करते हैं जो प्रेम पूर्वक मेरी सेवा करने में निरंतर लगे रहते हैं, उन्हें मैं ज्ञान प्रदान करता हूँ, जिसके द्वारा वे मुझ तक आ सकते हैं मैं उन पर विशेश क्रिपा करने के हेतू उनके हिदर्व में वास करते हुए ज्यान के प्रकाश्मान दीपक के द्वारा अज्यान जन्य अंधकार को दूर करता हूँ अरजुन ने कहा आप परम भगवान परम धाम परम पवित्र परम सत्य हैं आप नित्य दिव्य आदि पुरुष अजन्मा तथा महांतम हैं नारद असित देवल तथा व्याद जैसे रिशी आपके सत्य की पुष्टी करते हैं और अब आप स्वयं भी मुझसे प्रकट कह रहे हे क्रिश्ण आपने मुझसे जो कुछ कहा है उसे मैं पूर्ट या सत्य मानता हूं हे प्रभू ना तो देवतागण ना सुरगण ही आपके स्वरूप को समझ सकते हैं हे परम्पुरुष्ट हे सब के उद्गम हे समस्त प्राणियों के स्वामी हे देवों के देव हे ब्रह्मान के प्रभू निसंदे एक मात्र आप ही अपने को अपनी अंतरंगा शक्ती से जानने वाले हैं कृपा करके विस्तार पूर्वक मुझे अपने उन देवी आश्वर्यों को बताएं जिनके द्वारा आप इन समस्त प्रोकों में व्याप्त हैं हे क्रिश्क हे परमयोगी मैं किस तरहे आपका निरंतर चिंतन करूँ और आपको कैसे जानूँ हे भगवान आपका इसमरण किन किन रूपों में किया जाए हे जनार्दन आप उन्हें विस्तार से अपने एश्वर्य तथा योग शक्ती का वर्णन करें मैं आपके विशय में सुनकर कभी तरप्त नहीं होता हूँ क्योंकि जितना ही आपके विशय में सुनता हूँ उतना ही आपके शब्द अम्रित को चखना चाहता हूँ श्री भगवान ने कहा हाँ अब मैं तुम से अपने मुख्य मुख्य वैभव युक्त रूपों का वर्णन करूँगा क्योंकि हे अर्जुन मेरा आश्वर्य असीन है ये अर्जुन मैं समस्त जीवों के हिदयों में इस्थित परमात्मा हूं मैं ही समस्त जीवों का आदी मध्य तथा अंत हूं मैं आदित्यों में विश्णू, प्रकाशों में तेजस्वी सूर्य, मरूतों में मरिची तथा नक्षत्रों में चंद्रमा हूँ, मैं वेदों में सामवेद हूँ, देवों में स्वर्ग का राजा इंद्र हूँ, इंद्रियों में मन हूँ, तथा समस्त जीवों में जीवनी मैं समस्त रूद्रों में शिव हूँ, यक्षों ततावाक्षसों में संपत्ति का देवता कुबेर हूँ, वसूं में अग्नी हूँ और समस्त परवतों में मेरू हूँ हे अर्जुन, मुझे समस्त पुरोहितों में मुख्य पुरोहित प्रहस्पती जानो, मैं ही समस्त सेना नायकों में कार्की क्य हूँ, और समस्त जलाशयों में समुत्र हूँ, मैं महर्शियों में भुगु हूँ, वानी में दिव्य ओंकार हूँ, समस्त यग्यों में पवित्र पर नाम का कीर्टन जब तथा समस्त अचलों में हिमालय हूं। मैं समस्त व्रक्षों में अश्वत्त व्रक्ष हूं। और देवर्षियों में नारद हूं। मैं गंधरवों में चित्रत हूं। और सिद्ध पुरुषों में कपिल मुनी हूं। घोडों में मुझे उच्च इश्रवा जानो जो अम्रत के लिए समुद्र मन्थन के समय उत्पन हुआ था गजराजों में मैं अईरावत हूँ और मनुश्यों में राजा हूँ मैं हथियारों में वज्र हूँ, गायों में सुर्भी, संतती उत्पत्ती के कारणों में प्रेम का देवता काम देव, तथा सर्कों में वासुकी हूँ अनेकफण वाले नागों में मैं अनंत हूँ और जलचरों में वरुण देव हूँ मैं पितरों में अर्यमा हूँ तथा नियमों के निर्वाहकों में भृत्य राज लम हूँ दैत्यों में मैं भक्त राज प्रलाद हूँ, दमन करने वालों में काल हूँ, पश्यों में सिंग हूँ, तथा पक्षियों में गरुण हूँ, समस्त पवित्र करने वालों में मैं वायू हूँ, शस्त धारियों में राम, मचलियों में मगर, तथा नदियों में गंगा हूँ और तरक शास्त्रियों में मैं निर्णायक सत्य हूँ, अक्षरों में मैं अकार हूँ और समासों में दंध समास हूँ, मैं शाष्ष्वत काल भी हूँ और स्रष्ष्टाओं में ब्रमा हूँ। मैं सर्वभक्षिम्रत्यू हूं और मैं ही आगे होने वालों को उत्पन करने वाला हूं। इस्त्रियों में मैं कीर्ती, श्री, वाक, इस्मृती, मेगा, दिती तथा श्रमा हूं। मैं सामवेत के गीतों में ब्रहत साम हूं और छंदों में गायत्री हूं। समस्त महिनों में मैं मार्गशीश तथा समस्त रितों में फूल खिलाने वाली वसंत रितो हूँ, मैं छलियों में जुआ हूँ और तेजस्यों में तेज हूँ, मैं विजय हूँ, साहस हूँ और बलवानों का बल हूँ, मैं विश्णी वंशियों में वासुदेव और मैं अर्जुन हूँ, मैं समस्त मुनियों में व्यास थथा महान विचारकों में पुशना हूँ, अराजकता का दमन करने वाले समस्त साधनों में से मैं दंड हूँ, और जो विजय क्या कांशी हैं, उनकी मैं नीती हूँ, रहस्यों में मोन हूँ, और बुध्धिमानों में मैं जो मेरे बिना रह सके हे परंतब मेरी दैवी विभूतियों का अंत नहीं है मैंने तुम से जो कुछ कहा वह तो मेरी अनंत विभूतियों का संकेत मात्र है तुम जान लो कि सारा एश्वर्य, सांदर्य तथा ते जस्वी स्रिष्टियां मेरे तेज के एक स्फुलिंग मात्र से उद्भूत है किन्तु है अर्जुन, इस सारे विश्वत ज्ञान की आवशक्ता क्या है मैं तो अपने एक अंश मात्र से संपून ब्रह्मान में व्याप्त होकर इसको धारन करता हूँ